फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Cybotech Education Group में। आज के इस वीडियो लेसन लेसन में हम लोग सीखेंगे कि कैसे जावा के अंदर आप यूज़र से एक इंटीजर का इनपुट लेके ये चेक कर सकते हैं कि वो इंटीजर प्राइम है या नहीं है। आज की इस वीडियो में हम लोग जावा में बहुत सिंपल वे में एक नॉर्मल तरीके से प्राइम इंटीजर को आइडेंटिफाई करने का प्रोग्राम बनाएंगे, जिसमें हम लोग for loop का भी इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद हम लोग जानेंगे कैसे while loop से वो प्रॉब्लम बन सकता है, फिर जानेंगे कैसे वो do while से भी हम लोग लिख सकते हैं। मैं एडिटर के रूप में नोटपैड, बहुत नॉर्मल एडिटर है, इसको यूज़ कर रहा हूँ और कमांड प्रॉम्प्ट से मैं जावा के प्रोग्राम को कंपाइल कर रहा करूँगा और फिर एग्जीक्यूट करूँगा। आप लोग चाहें तो कोई दूसरा एडिटर भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले कोई भी नंबर प्राइम होता है, if any num is prime, तो इसका मतलब होता है ना कि उसका एग्जैक्टली दो फैक्टर होगा। If any num is prime, it has exactly two factors. दो फैक्टर होंगे, जैसे सेवन एक प्राइम है तो सेवन का फैक्टर एक तो एक है और दूसरा सात खुद है, इसीलिए सेवन प्राइम है। नाइन प्राइम नहीं है क्योंकि नाइन का जो फैक्टर है वो एक भी है, तीन भी है और नाइन खुद भी है, मतलब दो से ज्यादा फैक्टर है। वैसे ही एक भी एक कोई प्राइम नंबर नहीं है क्योंकि एक का सिर्फ सिंगल फैक्टर है, वो है एक। ठीक है, तो कोई भी नम प्राइम तब होगा जब उसका एग्जैक्टली दो फैक्टर होगा। मतलब अगर आपको प्राइम नंबर निकालने के लिए कहा गया, चेक करने के लिए कहा गया, तो इसका मतलब है कि इनडायरेक्ट वे में आपको काउंट करने कहा गया है उस नम के वैल्यू के फैक्टर्स को। ठीक है, ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, फैक्टर्स जो होता है, फैक्टर्स ऑफ एनी नम, वो स्टार्ट होता है वन से, starts from one and ends to num. ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात है। किसी भी नम के वैल्यू का जो फैक्टर होगा ना वो एक होगा कम से कम, और अधिक से अधिक नम खुद होगा। बीच में फैक्टर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो इन दो नियम को हम लोग पहले बिल्कुल दिमाग में रखेंगे। आइए अब चलते हैं कि कैसे इसका हम लोगों को कोड लिखना है। देखिए, सबसे पहले मैं इंपोर्ट कर लेता हूं java dot util dot scanner को। स्कैनर क्लास का मैं यूज करूंगा जावा से इनपुट लेने के लिए। अब मैं एक क्लास बनाता हूं, सपोज मैंने बनाया माई क्लास। ये देखिए नीचे यहां पे मैंने एंड कर दिया, end of the class my class, बहुत नॉर्मल सा चीज है। अब यहां पे मैंने मेन फंक्शन लिखा, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, स्ट्रिंग आर्क्स, ये लिखने का, मेन लिखने का एक स्टाइल है, और ये आपका एंड हो गया, end of the method main. Okay, अब मैं यहाँ पे एक वेरिएबल ले रहा हूँ, सपोज वेरिएबल का नाम मैं नम रख लेता हूँ, आप चाहे तो एक्स वाई जेड कुछ भी रख सकते हैं। इस नम नाम के वेरिएबल में मैं यूजर से एक इंटीजर का इनपुट लेके रखूंगा। एक मैं आई नाम का वेरिएबल ले रहा हूं ताकि मैं लूप चला सकूं from one to the value of num, इसलिए मैंने आई लिया है। और एक काउंट ऑफ फैक्टर करने के लिए मैं सी एफ नाम का वेरिएबल ले रहा हूं, आप एक्स वाई जेड कुछ भी ले सकते हैं, जिसमें मैंने इनिशियलाइज इसको कर दिया जीरो से। काउंटिंग का कोई भी प्रॉब्लम हो, काउंटिंग के लिए जो वेरिएबल यूज होता है उसका इनिशियल वैल्यू जो है वो जीरो ही होता है। जीरो से ज़्यादा रखने पर उतना ज़्यादा आपका रिजल्ट हो जाएगा, वो वो भी बेकार है, और कम रखने पे, माइनस पे रखने पे आपका रिजल्ट कम हो जाएगा उतना जितना माइनस में रखेंगे। इसीलिए ज़ीरो ही रखना है, क्योंकि ज़ीरो में ही जुटने से ना तो रिजल्ट बढ़ता है और ना ही रिजल्ट घटता है। अब मैं यहाँ पे यूज़ एक, एक ऐसा करता हूँ ना, स्कैनर क्लास जो मैंने लिया है, तो स्कैनर क्लास से एक्चुअली मैं चाह रहा हूँ ना कि यहाँ पे मैंने स्कैनर क्लास से मुझे इनपुट लेना है, तो मैं क्या करता हूँ कि स्कैनर क्लास के थ्रू एक ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ। सपोज उस ऑब्जेक्ट का नाम मैंने रखा एस सी, तो मैंने लिखा scanner S C equals new scanner system dot in, और अब मैं system dot out dot print L N के थ्रू मैसेज देता हूं यूजर के लिए कि please enter any integer. Okay, और अब ये मैसेज पढ़ने के बाद यूजर जो भी कुछ डालेगा मैं उसको नम में असाइन कर लेता हूं S C dot next I N T method को कॉल करके। अब मुझे यहां से अब कोड लिखना है फैक्टर्स को काउंट करने का। चलिए मैं यहां पे for loop यूज कर रहा हूं। देखिए यहां पे मैं कमेंट लाइन में लिख देता हूं कि फिलहाल यहां पे मैंने, मैं जो यूज कर रहा हूं वो कौन सा स्टेटमेंट यूज कर रहा हूं लूपिंग के लिए, फॉर स्टेटमेंट यूज कर रहा हूं। अब मैं लिखता हूं अंदर कि आई को एक से चलाओ, कहां तक चलाओ भाई, नम तक चलाओ, क्योंकि देखिए यहां पे मैंने बता दिया है कि किसी भी नम का फैक्टर जो होता है वो एक से नम तक जाता है, इसीलिए मैंने आई का इनिशियल वैल्यू एक लिया और एंड वैल्यू नम ले लिया है, और आई को एक एक से आगे बढ़ा देता हूं। ठीक है, अब यहां देखिए आपका आई जो है वो एक से शुरू होके नम तक जा रहा है, लेकिन क्या हर एक वैल्यू फैक्टर होगा? ऐसा तो कुछ नहीं है। तो अब आप यहां चेक करते हैं, अगर नम का जो वैल्यू है उसमें आई के वैल्यू से डिवीजन ऑपरेशन परफॉर्म करने पे जीरो आता हो, इसका मतलब क्या होगा? इट मींस आई जो है ना is the factor of num. तो उस केस में आप काउंट अ फैक्टर को प्लस प्लस कर दीजिए, मतलब आप काउंट अ फैक्टर को एक से बढ़ा दे रहे हैं। ओके, लेकिन कुछ बड़े नंबर के केसेस में, अधिकतर बड़े नंबर के केसेस में ये होता है। जैसे अगर आपने नम में हंड्रेड डाला तो हंड्रेड जो है ना वो आई के वन के लिए कटा आई के वन से, तो सी एफ का वैल्यू वन हो जाता है। फिर आई के टू से भी वो हंड्रेड कटता है तो सी एफ का वैल्यू टू हो जाता है, थ्री से नहीं कटता, कोई बात नहीं। लेकिन चार से जैसे ही कटता है तो सी एफ का वैल्यू थ्री हो जाता है। सी एफ का दो से ज़्यादा होना इस बात का इंडिकेशन है कि नम में जो वैल्यू है सपोज हंड्रेड है तो वो प्राइम नहीं है। लेकिन चूंकि आपने लूपिंग स्टेटमेंट में कंडीशन डाला है कि आई को एक से चल के नम तक पहुंचना है तो वो तो हंड्रेड टाइम्स चलेगा। लेकिन यहाँ तो आई के चार के लिए ये बात क्लियर हो गया कि अब जो नम में वैल्यू है वो प्राइम नहीं है, चूंकि काउंट ऑफ फैक्टर जो आप देख रहे थे वो दो से ज़्यादा हो गया। तो मैं ऐसा करता हूँ, फालतू जो लूप नहीं चले, एक्स्ट्रा टाइम लूप नहीं चले, उसके लिए मैं लिखता हूँ कि जैसे ही सी एफ का वैल्यू दो से ज़्यादा हो तो भाई ब्रेक कर जाओ, मतलब लूप से तुम बाहर निकल जाओ। तो इससे क्या होगा ना कि एग्जीक्यूशन टाइम थोड़ा कम हो जाएगा। अब बाहर आके मैं लिखता हूं कि अगर सी एफ का वैल्यू एग्जैक्टली दो के बराबर है तो आप प्रिंट कर दो कि नम में जो वैल्यू है ना, नम में जो वैल्यू है वो is a prime integer, okay, is a prime integer. नहीं तो एल्स मैसेज दे दो कि नम में जो वैल्यू है is not a prime integer. आप ऐसा करके अब चलिए इस फाइल को तो मैं सेव कर देता हूं उस लोकेशन पर जहां पे जावा जो है, जावा मैंने इंस्टॉल करके रखा है। तो मेरे अपने सिस्टम में सी के अंदर जेडीके 1.7 के अंदर बिन के अंदर सारा चीज़ इंस्टॉल्ड है। तो चूंकि माई क्लास नाम का मैंने क्लास बनाया है तो मैं यहाँ पे माई क्लास डॉट जावा नाम से इसको सेव कर देता हूँ। ओके, अब कमांड प्रॉम्प्ट, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, देखिए कैसे कमांड प्रॉम्प्ट से जावा का source code compile and execute होता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। सीएमडी लिखेंगे, कमांड प्रॉम्प्ट खुला, यहाँ सीडी बैकवर्ड स्लैश डाल के रूट पे पहुंच जाएंगे, यहाँ पे सीडी जेडी के 1.7 स्लैश बिन लिख देंगे। उस लोकेशन में आप पहुंच गए जहां पे आपने जावा इंस्टॉल करके रखा है। ओके, सीएलएस से मैंने स्क्रीन क्लियर कर लिया। अब जावा सी और सोर्स कोड जहां रखा हुआ है जिस जावा फाइल में उसका फुल नेम देना है। अब देखिए ये कंपाइलेशन प्रोसेस हो रहा है, कुछ भी नहीं आया, ब्लैंक आया, मतलब कोई भी एरर नहीं है। अगर कोई एरर होता है, कोई सेमीकोलन में मिटा दूं, कोई करली ब्रेसेस में छोड़ दूं, तो वो इंडिकेट करेगा, आगे आप एग्जीक्यूट नहीं कर सकते। चलिए अभी फिलहाल कोई एरर नहीं है, मैं जावा स्पेस माई क्लास लिखता हूं। देखिए अब ये आपसे एक इंटीजर मांग रहा है। सपोज मैंने डाला 199, तो 199 is a prime integer, साफ ये बता रहा है। अगर दोबारा मैं एग्जीक्यूट कराऊं, मैं डाल दूं 1, तो 1 is not a prime integer, क्योंकि 1 का एक ही फैक्टर है। अगर मैं फिर से एग्जीक्यूट कराऊं और अगर 340 डालूं तो देखिए 340 का जो है दो, बहुत सारा फैक्टर होगा तो 340 is not a prime integer. लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, 340 के केस में सारे फैक्टर्स को इसने नहीं गिना होगा। आई जो है ना वो 1 से 340 तक नहीं चला होगा। जैसे ही CF का वैल्यू 2 हुआ होगा, ब्रेक स्टेटमेंट ने लूपिंग से बाहर भेज दिया होगा कंट्रोल को, तो 340 तक नहीं चल के वो वहां तक चला होगा जहां तक में CF का वैल्यू 2 से ज्यादा, मतलब एग्जैक्टली 3 हो गया होगा। तो इस तरह से आप लोग जावा में बहुत आसानी से for loop का यूज करके आप लोग जो है किसी इंटीजर को चेक कर सकते हैं कि वो प्राइम है या नहीं है। अब आइए, अगर आप for स्टेटमेंट के जगह पे सपोज while स्टेटमेंट यूज करना चाहते हैं, कोई बात नहीं, आपको करना क्या होगा, आई को इनिशियलाइज कर लीजिए आप पहले से और वन से, और आप यहां कंडीशन लिखिए while i is less than equal to num, छोटा सा चेंज, और लूपिंग के अंदर में ही आप आई को प्लस प्लस कर दीजिए। ऐसा भी आप कर सकते हैं। देखिए अब आप इस कोड को कंपाइल करवाइए, जब भी जावा के सोर्स कोड में कोई चेंज होगा आपको उसको कंपाइल करवाना ही होगा। अब मैंने तो कंपाइल करवा लिया, अब मैं एग्जीक्यूट करवाता हूं जावा माई क्लास। चलिए मैं एक नंबर डालता हूं लाइक 17, तो 17 इज अ प्राइम इंटीजर। मैं फिर डालता हूं 1, 1 is not a prime integer. मैं डालता हूं 1000, 1000 is not a prime integer. लेकिन अगेन मैं यहाँ पे हाईलाइट करना चाहता हूँ, ये बात बहुत ध्यान से समझिएगा, अगर नम का वैल्यू आपने 1000 डाला है तो आई जो है वो 1 से स्टार्ट तो हुआ चलना, लेकिन 1000 तक नहीं चला, क्योंकि आपने यहाँ लिख दिया सोर्स कोड में कि जैसे ही CF का वैल्यू 2 से ज्यादा हो तो भाई ब्रेक कर जाओ, ठीक है। तो 1000 के केस में जहां पे भी जिस भी वैल्यू आई के जिस भी वैल्यू के लिए CF का वैल्यू तीन, दो से ज्यादा एग्जैक्टली 3 हुआ होगा ना, वहां पे ये ब्रेक कर गया होगा। अब देखिए 1 को भी चेक कर लेता हूं। तो इस तरह से आपने देखा कि कैसे आप while loop से भी यही काम करवा सकते हैं। अब एक लास्ट लूप देख लेते हैं, last statement do while loop से। अगर do while स्टेटमेंट से आपको सेम काम करना है, थोड़ा सा सिंटैक्स अलग होगा, आपको क्या करना होगा, डू से स्टार्ट करना होगा और नीचे में यहाँ पे कंडीशन लिख के और सेमी कोलोन डालना मत भूलिएगा, ठीक है। तो ऐसा करने के बाद अगर आप फिर से कंपाइल आपको करवाना ही होगा, कंपाइल करवाइए, ठीक है। कंपाइल मैंने करवा लिया, चलिए देयर इज नो एरर। अब मैं लिखता हूं जावा माई क्लास एग्जीक्यूशन के लिए। चलिए मैंने इस बार डाला सपोज 3, तो 3 इज अ प्राइम इंटीजर। उसके बाद मैंने डाला 1, 1 is not a prime integer. उसके बाद मैंने डाला सपोज 120, तो 120 is not a prime integer. तो इस तरह के से आप लोगों ने आज की इस वीडियो सेशन में सीखा कि जावा में कैसे आप यूजर से एक इंटीजर का इनपुट लेके आप पता कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं कि वो नंबर, वो इंटीजर प्राइम है या नहीं है। इसके लिए आपने for स्टेटमेंट भी यूज़ किया, इसके लिए आपने do while स्टेटमेंट भी यूज़ किया, इसके लिए आपने while स्टेटमेंट भी यूज़ किया। तो उम्मीद करता हूँ कि अब आप लोगों का प्राइम से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, वीडियो को शेयर करें दोस्तों के बीच ताकि वहाँ वो लोग भी समझ सकें इस कॉन्सेप्ट को।
जो लोग चैनल पर नए नए आए हैं, चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी अपडेशन हो वो आप लोगों तक उसका इन्फॉर्मेशन तुरंत पहुंच सके। वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक्स, थैंक्स अ लॉट।